नमस्कार, मैं savita shekhawat, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम malai kesar roll बनाएंगे। ये रोल खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, इनमें एकदम मावा के जैसा टेस्ट आता है और बनाने में एकदम ही आसान है। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाएं। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इसमें लगने वाली सामग्री देख लेते हैं। मिल्क पाउडर आधा कटोरी, एक कटोरी शक्कर पाउडर, एक कटोरी मलाई, दस बारह धागे केसर के, एक कप दूध, आधा कटोरी रवा, एक मुट्ठी खसखस और एक मुट्ठी हमने ड्राई फ्रूट की कतरन ली है। सबसे पहले हम एक पैन को गैस पे रखेंगे और गैस को ऑन करके उसको गर्म कर लेंगे। उसके अंदर हम रवा डालकर थोड़ा सा भूनेंगे। इसका हम कलर चेंज नहीं करेंगे, इसको एकदम हल्का सा भूनना है। रवा हमने हल्का सा भून लिया है। अब इसके अंदर हम दूध डाल रहे हैं। दूध को हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसके अंदर लम्स ना बने। अगर आपको लगे कि इसके अंदर लम्स बन रहे हैं तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसको अच्छे से फेंट लें। अच्छे से फेंटने के बाद हम वापस गैस ऑन करेंगे और इसको हम गाढ़ा होने तक पकाएंगे। इसको गाढ़ा होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अब हमने इसके अंदर शक्कर डाल दी है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। जब हमारी शक्कर अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो हम इसके अंदर मिल्क पाउडर डाल देंगे। शक्कर डालने के बाद हम इसको फटाफट मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हम एकदम लो रखेंगे। शक्कर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसके अंदर मिल्क पाउडर डाल रहे हैं और साथ में यह मलाई भी इसके अंदर डाल देंगे। ये हमने मलाई भी डाल दी। मलाई डालने के बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए, थोड़ी देर पकाने के बाद ये पेस्ट कैसे मावे के जैसा हो गया है। तो अब हम इसके अंदर केसर डाल देंगे जो हमने पहले से ही दूध में भिगो के रख ली थी। ये केसर डाल दी। अब इसको हम लगातार चलाते हुए एकदम गाढ़ा होने तक पकाएंगे। अब इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट की कतरन डालेंगे जो हमने बादाम और काजू की बारीक कतरन बना के रखी थी, वो भी इसके अंदर डाल देंगे। और थोड़ा सा इलायची पाउडर भी हमने इसके अंदर डाल दिया है। इलायची पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है, तो आप इसके अंदर इलायची पाउडर जरूर डालिए। ये देखिए हमारा पेस्ट कैसे गाढ़ा होने लगा है। तो इसको हम थोड़ा सा और पका लेंगे। हम इस पेस्ट को जब तक पकाएंगे जब तक कि ये कढ़ाई में इकट्ठा होने लग जाएगा।
जब ये पेस्ट तैयार हो जाता है तो ये घी छोड़ने लग जाता है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारा पेस्ट तैयार हो गया है, इसने पूरा घी छोड़ दिया है। और पेस्ट को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसको हम लगभग दस मिनट तक ठंडा करेंगे, फिर हम इसके रोल बनाएंगे। लगभग दस मिनट के बाद ये देखिए पेस्ट एकदम ठंडा हो गया है। तो अब हम इसमें से एक लोई के बराबर पेस्ट तोड़ेंगे और इसका रोल बनाएंगे। जब हम रोल बनाते हैं तो हमारे हाथ पे थोड़ा सा घी चिपकता है, क्योंकि हमने इसके अंदर मलाई डाली है, तो मलाई ने पूरा घी छोड़ दिया है। ऐसे ही हाथ से गोल गोल करते हुए हम पूरे रोल बना लेंगे। ये रोल बनाने में लगभग दस मिनट का टाइम लगता है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। पूरे रोल हमने बना लिए हैं। अब हम इसके ऊपर खसखस लगाएंगे। ऐसे हम आधे रोल पे ऐसे इसको घुमाते हुए खसखस लगा लेंगे और आधा रोल हम ऐसे ही रखेंगे। इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट लगाएंगे। खसखस लगाने से ये रोल और भी स्वादिष्ट हो जाते हैं। खसखस इसके अंदर ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो लगाएं, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। सभी रोल को हमने खसखस से सजा लिया है। अब हम इनके ऊपर ड्राई फ्रूट लगा लेते हैं। ये लीजिए, हमारे मलाई केसर रोल खाने के लिए तैयार हैं। तो आप भी इसको ज़रूर बनाएं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे क्लिक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। रोल आपको कैसे लगे कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।